गैप नहीं मिलेगा कि हम इतने बड़े पार्ट को खोल सकें। ये देख लिया, हमने खोल लिया अभी एन आर वी पंप से। अभी इसको हम इधर पाइप से अलग करेंगे। दोस्तों हम इसको इसके लिए चेंज कर रहे हैं कि ये प्रॉपर काम नहीं कर रहा था और पानी वापस जा रहा था। इसका काम होता है पानी को वापस जाने से रोकना, नॉन रिटर्न वाल्व। इसकी वजह से हमारा पंप बार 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 चल रहा था, क्योंकि इसके अंदर से पानी वापस चला जाता था। जो एक बार लाइन में चला गया पानी, वो वापस दोबारा हमारे पंप के थ्रू टैंक में वापस चला जाता था, इसका गेट खुला रह जाता था। ये हमारा एन आर वी खुल गया है अभी हम इसकी जगह पे अभी नया एन आर वी लगाएंगे। ये हमारी प्रॉपर टीम है, पूरी टीम है, पूरी यूनिफॉर्म के अंदर और सेफ्टी शू पहन के। ऐसे शू है हमारे पास कि अगर उसके ऊपर कोई बीस किलो का आइटम भी गिरेगा तो भी हमारे पैर को कोई नुकसान नहीं होएगा। अभी हम नए वाला एन आर वी लगाना स्टार्ट करते हैं। ये है दोस्तों स्लग, ये सेम सेम एम सी एल की तरह ही होती है, मगर हाई प्रेशर की लाइन के ऊपर हम इसी को यूज़ करते हैं, जी आई थ्रेड के ऊपर। ये है दोस्तों जूट, ये हम धागे के सेम सेम ही यूज़ करते हैं, मगर ये हार्ड लाइन के ऊपर यही यूज़ की जाती है, जी आई लाइन के ऊपर। ऊपर से फिर थोड़ा स्लग लगाएंगे। ये है दोस्तों हमारा नए वाला एन आर वी। ये लगाने के टाइम इसके एरो के निशान को देखने का, पंप के अपोजिट में एरो का निशान होना चाहिए, जो तीर का निशान लगा हुआ है। जैसे हम बाथरूम के अंदर कंसील्ड फिट करते हैं मिक्सचर बनाने के टाइम, उसके एरो को ऊपर की तरफ रखते हैं, ऐसा ही रखना है इसको भी। अभी हम इसको भी टाइट कर लेंगे। ये दो इंच का है, इसके लिए बीस इंच बीस इंच का रेंची सही रहता है। छोटे रेंच से इसको पकड़ना मुश्किल हो जाता है।
ये लीजिए दोस्तों, अभी हमारा एन आर वी पूरा टाइट हो गया। अभी हम एक निप्पल लगाएंगे इसके साथ, इस निप्पल को टाइट करेंगे। जो चार इंच का निप्पल लेके आया था, अभी इधर तीन इंच का लगता है तो थोड़ा मेरे को थ्रेड काटना पड़ा दोनों साइड से इसका। तीन इंच का बनाने के लिए हाफ इंच एक साइड से काटा, हाफ इंच दूसरी साइड से काटा। जब पाइप टाइट करते हैं तो बड़ा सेफ्टी से करना, क्योंकि बड़े पाइप रेंच से आपको चोट लग सकती है। जैसे जब अभी स्लिप हुआ तो इसको अपने पैर के आगे लगा लेना है पाइप रेंच को, ताकि स्लिप ना करे टाइट करने के टाइम। ये भी अभी हमारा निप्पल टाइट हो गया। अभी हम इसको पंप के साथ फिट करेंगे। जो भी दोस्त मेरे चैनल पे नए आ रहे हैं उनको रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटे का बटन दबा दें ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आप जानना चाहते हैं दुबई के प्लम्बिंग के काम के बारे में ज़्यादा तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। आप प्लम्बर के काम में दुबई में आना चाहते हैं तो मैं अपना लिंक दिया हुआ है फेसबुक का, आप मैसेंजर पे जाके मेरे साथ डायरेक्ट बात कर सकते हैं। प्लीज़ यार आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरे को आपके प्यार की और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, और लाइक ज़रूर करें मेरी वीडियो को। चलिए दोस्तों, अभी टाइट हो गया है ये पूरा। अभी हम इसको पंप के साथ लगा रहे हैं, पंप के साथ टाइट करेंगे इसको। पहले गेट valve के साथ इसका निप्पल टाइट करेंगे, उसके बाद हम पंप के साथ इसके चार बोल्ट लगे हुए हैं उसको लगाएंगे। चारों तरफ बोल्ट है, इसके अंदर रबड़ है, उसका लगाने के टाइम ख्याल रखना, नहीं तो हमारे फिर पंप में लीकेज आएगी। इस तीनों पंप की हमने फ्लैंच खोली है, तीनों को टाइट करेंगे बार बार बोल्ट लगा के। चार चार बोल्ट लगे हुए इनके चारों तरफ। एक साइड में दोस्तों हमने की ली है, दूसरे साइड में हमारे पास रेंचर सेट है। ये गोटी होती है, सेम सेम नट की मिल जाती है, इसको रेंचर बोलते हैं, रेंचर सेट। इसके साथ ही हम बोल्ट को टाइट करेंगे। ये अभी हमने अपनी प्रेशर विसल कनेक्ट कर दी है। ये जो रेड कलर की है ये हमारी प्रेशर विसल है। यह है दोस्तों फ्लैंच, इसको भी हम टाइट करेंगे। इसको भी हमने खोला था क्योंकि बड़े पाइप के अंदर फिर यूनियन यूज़ नहीं होता है। फ्लैंच के साथ डायरेक्ट चार बोल्ट लगा के लगाया जाता है इसको। चार बोल्ट भी होता है, ज़्यादा होल भी होते हैं। इसके सेंटर में एक रबड़ का वाशर रहती है बड़े वाली। तकरीबन अभी हमारे सारे बोल्ट टाइट हो गए हैं। अभी हम पंप को चालू करेंगे।
लीजिए दोस्तों, अभी हमारे सारे टाइट है, हमने लाइनें क्लोज की थी, अभी गेट वाल्व खोलेंगे। ये इसका आउटलेट का गेट वाल्व है, जाने वाले पानी का गेट वाल्व है। पहले हम इसको खोलेंगे, फिर हम दूसरा इसका एक और गेट वाल्व है इनलेट का, जो पंप को पानी दे रहा है, वो खोलेंगे। जैसे जैसे गेट वाल्व खुलेगा इसकी किल्ली है जो बाहर आती जाएगी। ये देखिए एरो का निशान लगा हुआ लाइन के ऊपर, ये आने वाले पानी की लाइन है। इसका भी गेट वाल्व हम खोल देते हैं। अभी हम पंप ऑन करेंगे, पावर ऑन कर दी है। ये देखिए अभी हमारा एक नंबर पंप स्टार्ट हो गया। ऊपर येलो कलर का इंडिकेटर चला है लो प्रेशर का। अभी पंप ऑन किया है, वो देखिए अभी ग्रीन सिग्नल चला और हमारा एक नंबर पंप ऑन हो गया है। अभी हमारी लाइन ने एयर पकड़ी हुई है, हमारा प्रेशर ऊपर नहीं जा रहा है, हमारे को पंप की एयर रिलीज़ करनी पड़ेगी। पंप ने एयर ले लिया है। ये देखिए अभी इसका साइड का नट खोल के हम पंप एयर को निकालेंगे अभी। ये देखिए एयर आ रही है इसके अंदर। पंप को रनिंग टाइम में ही आपने इस नट को खोलना है, तभी आपकी एयर अम्पाइलर के अंदर से बाहर निकलेगी, नहीं तो फिर आपका प्रेशर नहीं बनेगा और आगे पानी नहीं जाएगा। ये देखिए अभी थोड़ा प्रेशर पकड़ा है पानी ने, हमारी गेज भी थोड़ा थोड़ा उठ रही है ऊपर। चार बार तक रखा हुआ है हमने, चार बार पे कट ऑफ होता है। ये देखिए अभी हमारा प्रेशर फुल हो गया है, चार बार तक जाएगा और कट ऑफ हो जाएगा। ये देखिए अभी हमारा प्रेशर फुल हो गया है, एयर निकल गई है, हमारी लाइन प्रॉपर हो गई है। ये हमने एन आर वी लगाया अभी, हर पंप के आगे तीन पंप है, तीनों पंपों के आगे हमने एन आर वी लगाए हुए हैं। सभी भाइयों को रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटे का बटन दबा दें ताकि हमारी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for watching.